हेलो स्टूडेंट मैं संकर कुमार स्वागत आप सभी का जादू गर्मेत में यह इंटर मीडियेट सेंटर परिक्षा 2020 यहां पर आप देख सकते हैं यह जोगराफी का वर्जिनल कोस्टन पेपर है मेरे डियर स्टूडेंट जितने भी इंटर का स्टूडेंट है फटा फट आप लोग चल दिस इस वीडियो को सेयर कर दिजिये आपको answer seat जो है सहीत बताएंगे और objective subjective दोनों आपका यहां पर मिलेगा वीडियो को end तक देखना आपको यह जोगराफी जिसका जिसका भी है वो इस वीडियो को completely देखिएगा चलिए हम चलते हैं सबसे पहले आपको objective क पर सही उत्तर मिलेगा, गलत उत्तर आपको नहीं मिलेगा क्योंकि ये वरिजनल कुष्टन पेपर से सॉल्व किया गया है, चलिए हम से चलते हैं आबजेक्टीव में, अंसर चीट यहां पर आपका ये आप्जेक्टीव का answer seat इसलिए तयार किया गया है ताकि आपका 3-4 मिनट में total objective complete हो जाए आपको 35 objective बनाना है 70 objective रहेगा 35 ही objective आपको बनाना है मेरे dear student एक का D में दिजेगा 2 का C में 3 का C में 4 का D में 5 का C में 6 का B में 7 का A में 8 का A में 9 का A में फटाफ़ट आप कॉपी में चाहे तो नौट भी कर सकते हैं इसे ठीक है 100% सही उत्तर है 10 का A में 11 का D में 12 का B में 13 का C में 14 का C में बनाते जाएं इसके बाद यहाँ पे 20 का A, 21 का A, 22 का D, 23 का C, 24 का C, 25 का यहाँ पे C, 26 का C, 27 का C, 28 का A जल्दी जल्दी लिख लिजें आप कॉपी में से नौट कर लिजें ठीक है समय नहीं रहने के कारण जो हैं एंसर सीट आप लोगों को प्रोवाइड करवा रहें ताकि जो हैं आपका जल्द से जल्द कम्पलिट हो जाए 28 का A, 29 का A, 30 का C, 31 का D, यहाँ पे 35 लिखा गया है तो 35 का C म दिजेगा 36 का B, 37 का D, 38 का B, 49 का B, 40 का यहाँ पे B में तो आपको 35 objective ही बनाना है मेरे dear student 35 objective बनाना है और subjective के लिए आपको telegram जोईन कर लेना है क्योंकि subjective जो आपको solve करके telegram पे ही मिलेगा subjective telegram पे इसलिए क्योंकि यहाँ पे वीडियो लंबा हो जाएगा इसी वज़े से time कम है और जो है आपका यहाँ पे यह जादू गर्मेत को सर्च करना है telegram में जाके और telegram खूल के में रहा जाएगा वहाँ पे subjective question आपको मिल जाएगा तो फटा फट जाएगे और वहाँ पे telegram पे आपको subjective भी मिल जाएगा यह answer seat भी आपको मिल गया अब कहिएगा कि सर्च जो यहाँ पे original paper क्यों नहीं दिखाएं तो कवलेज का आदेश है कि original paper नहीं दिखाने का original paper दिखाने से कानून करवाई हो सकता है इसी वज़े से question को out नहीं करवाना है इसलिए आपका question paper जो है नहीं दिखाया गया है और answer seat आपको दे रहें 100% सही है मिलते अगले वीडियो में जय हिंद जय भाल